हाई अब्रिवन तो आज लोगों ने चेक भी कर लिया होगा ठीक है आई होप अच्छा ही गया होगा आप लोगों का जो रिजल्ट है ठीक है तो यार यह वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूं ताकि आप इस वीडियो के नीचे प्लीज मुझे कमेंट करके बताइए कि आपका रिजल्ट कैसा रहा ठीक है बाइलोजी में कितने माक्स आपने गेंड करें कितने माक्स आपको मिले इसके लावा आप मेरा एक नमबर नोट कर लीजिए और अगर आप वाट्सप या मुझे कॉल करके भी मैं से बात करके मुझे नमबर डिसकस करना चाते है तो मुझे अच यजर्ड अच्छा नहीं आया होगा तो उसमें टेंशन लेने आली बात नहीं है नीट के लिए ठीक है नीट के लिए जो मिनिमम परसेंटेज चाहिए होती हो कितनी चाहिए होती है 50% ठीक है तो अगर किसी बच्चे की है 50% या 52, 53, 55% ऐसी भी आती है तो होपलेस मत होना क्यो तो यह क्लास 12 के जो नंबर है यह इतना मैटर नहीं करते हैं ठीक है आप कितना नीट जो आपका एक्जाम है उसमें आप कैसा परफॉर्म करते हैं वो जादा इंपोर्टेंट है बाकि मैं क्यूरियस हूँ यह जानने के लिए कि आप लोगों का रिजल्ट कैसा रहा और उस कि मैं चाता हूं जो आउनलाइन में से पढ़ रहे हैं बच्चे वो भी मुझे रिजल्ट अपना बताए कि कैसा उनका रिजल्ट रहा है तो कॉल करना हो यह वाट्सप करना हो तो प्लीज मुझे करना मुझे अच्छा लगगा ठीक है उसके रावा बस यही पॉइंट है कि कि फुपलेस नहीं होने का कभी नहीं होने का 50 परसेंट भी अगर जैसे मैंने बूला तो आते हैं तो कोई बात नहीं है यार अपना जो है नीट में अच्छा प्रिप्रेट करोगे तो आपको एक अच्छा कॉलेज मिल जाएगा आप मतलब 50 परसेंट अगर आपके आते है तो आप अच्छे से पढ़ोगे नीट अच्छे से दोगे तो आप बहुत बेस कॉलेजिस में जा सकते हैं तो 12 की परसेंटेज में नहीं करती है अभी कुछ ताइम तक आपसे पूछेंगे लोग ना कि 12 में कितने आये क्या माक्स आये कितने माक्स है दो 3-4-5 मेने बाद को कोई यह पूछता बस यह पूछेगा कि अब आगे क्या कर रहे हो है ना यही तो पूछते हैं तो उसमें फिर जब आप बोलोगे कि भाई मैं तो सब भूल जाते हैं कि 12 की परसेंटेज करना इसलिए hopeless नहीं होने का और अच्छे से अपनी महनब करना आगे जो आपका आप जो आप नीट का पेपर दो गया आगे जाके ठीक है तो all the best to you बाकी मुझे आप जरूर बताना की result कैसा रहा ठीक है और बस यह की मुझे करना था तो thank you so much for watching बाई बाई